हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय, आप सभी का NEWS JHARKHAND में स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की झारखंड की बड़ी खबरों के साथ।
पहली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में 31 मई तक बढ़ा लॉकडाउन, तीसरे फेज के लिए भी स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लागू। झारखंड में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को बढ़ा दिया गया है। झारखंड में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह 31 मई तक के लिए बढ़ा दी गई है। नए फैसले के बाद झारखंड में 31 मई तक कोरोना गाइडलाइन लागू रहेगी। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह बढ़ाने का आदेश जारी कर दिया है। मुख्य सचिव के मुताबिक अभी राज्य में जो पाबंदियां हैं वो आगे भी जारी रहेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के इन छह जिलों में शुरू होगा 18 से 44 वर्ष के लोगों का टीकाकरण। झारखंड सरकार 18 से 44 वर्ष के लोगों का टीकाकरण शीघ्र शुरू करने की तैयारी कर रही है। भारत बायोटेक से एक लाख चौंतीस हजार डोज कोवैक्सीन मिलने के बाद इस दिशा में कार्रवाई तेज कर दी गई है। टीकाकरण शुरू करने का प्रस्ताव मुख्यमंत्री hemant soren को भेजा गया है। हालांकि टीकाकरण कब से शुरू होगा इसका खुलासा नहीं हो पाया है। स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों के अनुसार पहले चरण में राज्य के छह जिलों में 18 से 44 वर्ष के जो है नागरिकों का टीकाकरण शुरू होगा। ये वैसे जिले हैं जहां कोरोना संक्रमण अधिक है। इसमें रांची, पूर्व सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, कोडरमा हो सकते हैं। हालांकि मुख्यमंत्री hemant soren ही इस पर अंतिम जो स्वीकृति प्रदान करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के कई हिस्सों में दिन में छाया अंधेरा, तेज हवा और बारिश ने बदला मौसम, लोगों को उमस भरी गर्मी से मिली राहत। झारखंड के विभिन्न हिस्सों में पिछले दो दिनों से दोपहर बाद हो रही बारिश का सिलसिला बुधवार को भी जारी रहा। बोकारो, धनबाद, गिरिडीह समेत कई जिलों में दोपहर डेढ़ बजे ऐसा अंधेरा छा गया मानो छह बज गया हो। अंधेरा ऐसा हुआ कि लोगों को घर के अंदर लाइट तक जलानी पड़ गई। हालांकि कई क्षेत्रों में बिजली गुल हो गई। काले बादलों से ढका आसमान, तेज हवा के झोंके और रिमझिम बारिश ने लोगों को सुबह से हो रही उमस भरी गर्मी से राहत पहुंचाई। वहीं मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम की ओर से एक टर्फ झारखंड में है और दूसरा पश्चिम उत्तर प्रदेश से एक सर्कुलेशन बिहार होते हुए बंगाल में प्रवेश कर गया है। इन दो कारणों से रांची सहित पूरे झारखंड में बारिश हो रही है और अगले पांच दिन तक रांची सहित झारखंड के कई हिस्सों में बारिश के साथ वज्रपात और गर्जन के अलावा 40 से 50 किलोमीटर की स्पीड से हवा चलेगी। ऐसी स्थिति अगले 10 मई तक रहेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सीएम hemant soren ने कोडरमा में 250 बेड के कोविड अस्पताल का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री hemant soren बुधवार को कोडरमा जिले के बागीटांड़ में स्थित कोडरमा इंजीनियर कॉलेज भवन में अस्थायी तौर पर बने 250 बेड के डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर का ऑनलाइन उद्घाटन किया। साथ ही सदर हॉस्पिटल में भी 20 ऑक्सीजन पाइपलाइन युक्त बेड की शुरुआत की गई है। इस मौके पर अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि राज्य सरकार कोविड की स्थिति से निपटने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। मरीजों के लिए राजधानी रांची समेत विभिन्न जिलों में ऑक्सीजन युक्त बेड बढ़ाए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो प्रवासी मजदूरों के लिए झारखंड सरकार का अहम फैसला। सीएम hemant soren बोले, कोरोना जांच जरूरी, ग्रामीण क्षेत्रों में संक्रमण का ना हो विस्तार, इसलिए सरकार ने बढ़ाए कदम।
कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर देश के कई राज्यों में जो है लॉकडाउन लागू है। ऐसे में वहां से झारखंड के प्रवासी मजदूर वापस अपने घर लौटने लगे हैं। इन प्रवासी मजदूरों के वापस झारखंड आने से कोरोना वायरस संक्रमण का फैलाव न हो, इस उद्देश्य से हेमंत सरकार ने इन प्रवासी मजदूरों को हर हाल में कोरोना जांच कराने पर जोर दिया है, ताकि जो है राज्य के ग्रामीण इलाकों में कोरोना वायरस संक्रमण का विस्तार न हो सके। इस संबंध में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। इधर जारी आदेश में बताया गया है कि बाहर से झारखंड आ रहे प्रवासी मजदूरों को कोरोना टेस्ट कराना अनिवार्य है। इस दौरान जो है जिन मजदूरों का कोरोना टेस्ट नेगेटिव आएगा उन्हें भी सात दिन के लिए क्वारंटाइन में रहना होगा। इस दौरान जिला प्रशासन की ओर से हर सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं मजदूरों को उनके घर भेजने से पहले भी रैपिड एंटीजन टेस्ट भी कराना होगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो ममता बनर्जी ने ली शपथ, गर्मजोशी के साथ सीएम हेमंत ने दी शुभकामनाएं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ममता बनर्जी के तीसरी बार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने पर पूरे गर्मजोशी के साथ शुभकामनाएं दी हैं। सीएम हेमंत ने दोनों राज्यों के नागरिकों के बेहतरी के लिए दोनों पड़ोसी प्रदेशों के बीच मिलकर काम करने का भरोसा दिया है। सीएम हेमंत ने ट्वीट कर अपने संदेश में लिखा है कि आज मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने के लिए दीदी ममता बनर्जी को हार्दिक बधाई। अगले कार्यकाल के लिए आपको बहुत शुभकामनाएं। हम झारखंड जो है बंगाल पड़ोसी राज्यों के नागरिकों के लिए सर्वश्रेष्ठ जो है सुनिश्चित करने के लिए निकटता से काम करने के लिए तत्पर रहेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पारा शिक्षकों को 50 लाख का बीमा हो मोर्चा। कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रभाव के कारण पारा शिक्षक भी काल के गाल में समा रहे हैं। बीते 20 दिनों में 29 पारा शिक्षक की जान कोरोना की वजह से चली गई है। पारा शिक्षक अन्य स्वास्थ्य कर्मियों और सरकारी कर्मियों की तरह इस महामारी में Covid centre, Covid ward, isolation centre से लेकर वैक्सीनेशन सेंटर तक में सरकार के निर्देशों का पालन कर रहे हैं। बावजूद जो है इसके काम करने के दौरान ना तो उन्हें अतिरिक्त कोई लाभ मिल रहा है और ना ही जो है निधन के बाद आश्रितों को कोई जो है मुआवजा मिल रहा है। ऐसे में एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने सरकार से कोरोना ड्यूटी कर रहे पारा शिक्षकों को 50 लाख का बीमा और सभी जो है सुविधाएं उपलब्ध कराने की मांग की है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बेकाबू कोरोना संक्रमण, पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के तीन लाख बिरासी हजार नए मामले, सैंतीस सौ अस्सी मरीजों की हुई मौत। देश में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले एक बार फिर से इजाफा हुआ है। भारत में पिछले 24 घंटे में जो है जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार तीन लाख अस्सी हजार से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि सैंतीस सौ से अधिक लोगों की मौत हुई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो फिर झारखंड में लॉकडाउन, बुरे फंसे इकतीस हजार लोग, सैंतालीस पर एफआईआर। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य में नियम तोड़ने वालों पर पुलिस की दबिश जारी है। इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि महज 12 दिन के भीतर यानी 23 अप्रैल से 4 मई तक राज्य में सार्वजनिक स्थानों पर बिना मास्क पहने इकतीस हजार एक सौ लोगों पर कार्रवाई हुई है। इसमें सिर्फ जो है बोकारो जिले में सर्वाधिक बीस हजार बासठ लोग पकड़े गए हैं। इसी तरह विभिन्न जिलों में कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन मामले में कुल जो है सैंतालीस प्राथमिकता दर्ज की गई है। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान कोविड गाइडलाइन का पालन कराने के लिए पुलिस अब तक आगरा व जुर्माना वसूलने पर ध्यान दे रही थी। कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन मामले में एफआईआर पर पुलिस का बहुत ध्यान नहीं रहा। जिस तरह से पाबंदियां बढ़ती जा रही है, वैसी स्थिति में अब पुलिस भी सख्त कदम उठाने जा रही है। अब कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन करने वालों पर कोई दया माया नहीं किया जाएगा। अब सीधे प्राथमिकता दर्ज कर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के सभी पत्रकारों को लगेगा कोरोना वैक्सीन। सीएम हेमंत ने स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव को दिए निर्देश। झारखंड की हेमंत सरकार ने राज्य के पत्रकारों को प्राथमिकता के तौर पर कोरोना वैक्सीन अभियान से जोड़ने पर जोर दिया है। इस संबंध में सीएम श्री सोरेन ने स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव को निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना की इस लड़ाई में सभी मिलकर लड़ते हुए जीत हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना फिर हारेगा और झारखंड जीतेगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सीएम विशेष छात्रवृत्ति पंद्रह तक मांगे नाम। मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति राशि देने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा सभी जिलों को पत्र लिखा गया है और सभी जिलों को विद्यार्थियों का पूरा रिकॉर्ड देने को कहा गया है। आधार संख्या से लेकर बैंक खाता व अन्य जानकारी मांगी गई है। राज्य सरकार द्वारा वैसे विद्यार्थी जिनको किसी दूसरे विभाग से छात्रवृत्ति नहीं मिलती है, उन्हें छात्रवृत्ति देने की योजना शुरू की गई है। योजना के तहत कक्षा एक से बारहवीं तक के सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। विद्यार्थियों को साल में दस महीने के लिए राशि देने का प्रावधान किया गया है। कक्षा एक से चार तक के बच्चों को प्रतिवर्ष पाँच सौ रुपये, कक्षा पाँच से और छः के बच्चों को एक हजार रुपये, कक्षा जो है सात से दसवीं के बच्चों को पंद्रह सौ रुपये और ग्यारहवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष जो है तेईस सौ रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो ग्यारहवीं में गणित के साथ भूगोल पढ़ सकते हैं छात्र। सीबीएसई ने ग्यारहवीं में संकाय सिस्टम को खत्म कर दिया है। साथ ही बोर्ड ने सभी स्कूलों को निर्देश दिया है कि स्कूल ग्यारहवीं में विभिन्न प्रकार के संकाय सिस्टम से बचे। विद्यार्थियों को उनकी रुचि और पसंद के हिसाब से विषयों का समूह चयन करने की छूट देने को कहा गया है। यानी जो है आप विद्यार्थी गणित के साथ भूगोल, राजनीतिक विज्ञान आदि विषय ले सकते हैं। वही भूगोल पढ़ने वाले छात्र गणित भी पढ़ सकते हैं। बोर्ड ने यह बदलाव नई शिक्षा नीति के तहत किया है। नई शिक्षा नीति के तहत अब संकाय सिस्टम को खत्म कर दिया जाएगा। इसकी जानकारी बोर्ड ने अपने नोटिफिकेशन में दिया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पलामू हादसे में मृतकों की संख्या हुई पांच, इलाजरत दंपति की भी गई जान। कल बाइक को रौंदते हुए घर में घुसा था टेलर, मौके पर हुई थी तीन की मौत। हरिहरगंज थाना क्षेत्र के कौवाखो ग्राम स्थित रजवार मोड़ पर मंगलवार को हुए हादसे में जख्मी दंपति की भी इलाज के दौरान मेदिनीनगर में मौत हो गई है। हादसे के दिन जो है ड्राइवर, कंडक्टर और बाइक सवार एक युवक की जान गई थी।
इसके साथ ही जो है इस घटना में मरने वालों की संख्या पांच हो गई है। बताते चले कि मंगलवार की दोपहर लोहा का आईबीएम लदा अनियंत्रित टेलर गुजर रही बाइक को रोनते हुए गणेश यादव के खाली पक्के मकान में घुस गया था। इस दुर्घटना में टेलर का चालक और कंडक्टर सहित बाइक चालक धर्मेंद्र भुइयां की घटनास्थल पर ही मौत हो गई थी, जबकि उसी बाइक पर सवार जो है धनंजय भुइयां और उनकी पत्नी जो है जयंती देवी गंभीर रूप से घायल हो गए थे। इलाज के दौरान उन लोगों के भी दम तोड़ दिया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पोस्टर चिपकाकर मांगी पांच पांच लाख रुपए की रंगदारी। टीएसपीसी उग्रवादी संगठन के नाम से चिपकाया पोस्टर, पुलिस ने कहा सामाजिक तत्वों का काम। हजारीबाग के कटमदगा ब्लॉक के जो है सुल्तान पंचायत अंतर्गत ग्राम मयातू में बुधवार को तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी उग्रवादी संगठन के नाम पर पोस्टर चिपकाया गया है। पोस्टर में जो है सुल्तान पंचायत के मुखिया प्रतिमा देवी जो है पसंत पति जनसेवा शाह जो है सहित छह अन्य लोगों का नाम अंकित कर पाँच पाँच लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई है। इधर जो है कटमदगा पुलिस को सूचना मिलते ही पोस्टर को जब्त कर लिया गया है। पुलिस ने पोस्टर असामाजिक तत्वों द्वारा चिपकाए जाने की बात कही है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सरकार की आमदनी 50 परसेंट घटी, फिर भी संपूर्ण लॉकडाउन जैसे हालत नहीं। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि कोरोना संक्रमण से उत्पन्न स्थिति के कारण राज्य में राजस्व संग्रह घटकर 50 प्रतिशत हो गया है, लेकिन पिछले साल जैसे हालत नहीं है। फिलहाल कृषि, खनन और निर्माण कार्य पर रोक नहीं है। इससे राजस्व संग्रह पर पिछले वर्ष के पूर्ण लॉकडाउन की तरह व्यापक असर नहीं पड़ा है। उरांव ने स्वीकार किया है कि चालू वित्त वर्ष में भी राजस्व संग्रह का लक्ष्य प्रभावित हुआ है। वे बुधवार को रांची स्थित कांग्रेस भवन में प्रदेश कांग्रेस राहत एवं निगरानी समिति के कंट्रोल रूम में लोगों की मदद करने के बाद पत्रकारों से औपचारिक रूप से बात कर रहे थे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो देवघर में चौदह साइबर क्रिमिनल्स गिरफ्तार, अलग अलग तरीके से करते थे ठगी, पूछताछ में पुलिस को मिली कई अहम जानकारी। झारखंड के देवघर एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा के निर्देश पर साइबर थाने की पुलिस ने सारठ थाना क्षेत्र के जमुआ सोल सहित पालजोरी थाना क्षेत्र के लटझरी व बसरा व पथराड़ा ओपी क्षेत्र के गोबरसाला व दूधजोरी गांव में छापेमारी की। इस दौरान चौदह साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार जो है साइबर क्रिमिनल्स के पास से तेईस मोबाइल सहित सैंतीस सिम कार्ड, नौ पासबुक, चार चेकबुक व ग्यारह एटीएम कार्ड बरामद किया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोविड नियंत्रण में लगे स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर, स्वास्थ्यकर्मी के साथ अनुबंध व आउटसोर्सिंग कर्मियों को भी मिलेगी प्रोत्साहन राशि। सरायकेला डीसी कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम में लगे डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों को एक माह का अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा राज्य सरकार ने की है। इसके साथ ही अनुबंध और आउटसोर्सिंग कर्मियों को भी इसका लाभ मिलेगा। सरायकेला डीसी आरवा राजकमल ने कहा है कि जिले में कोरोना संक्रमण के नियंत्रण में लगे स्वास्थ्य विभाग के सभी डॉक्टर, जो है सीएचओ, एएनएम, क्लिनिकल स्टाफ, सफाई कर्मी सहित स्वास्थ्य विभाग में कार्यरत सभी जो है कर्मियों को राज्य सरकार के निर्देश पर एक माह का अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि दी जाएगी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।